दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। तो कक्षा बारहवीं विषय अर्थशास्त्र का पूरा पेपर हल सहित आपको मैं बता रहा हूँ। यहाँ पर आपकी त्रैमासिक परीक्षा को टारगेट किया गया है दोस्तों, और त्रैमासिक परीक्षा में जितने भी आपको क्वेश्चन देखने को मिले उसके लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल पर बहुत ही बेस्ट कंटेंट हम उपलब्ध कराएंगे कक्षा बारहवीं वाले स्टूडेंट्स को। तो सभी स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। और एक बात मैं बता दूं, आपका जो पेपर है जिसमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लेकर के तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री तक सभी के लिए आपको कुछ यहाँ पर जो कंपलसरी नियम रूल्स दिए गए हैं उसी के आधार पर आप पेपर को हल करेंगे ताकि आप एनुअल एग्जाम में अच्छा प्रदर्शन कर सकें। और आप सभी की सामान्य जानकारी के लिए एक बात मैं बता देता हूँ, Mains Education एप्लीकेशन जो हमारा ऐप है, इस ऐप पर कक्षा बारहवीं आर्ट्स वालों के लिए हमने कोर्स अपलोड कर रखा है, तो आप जाकर परचेस उसको भी कर सकते हैं। ठीक, यहाँ पर आप लोगों को शब्द सीमा के आधार पर सारे प्रश्नों के उत्तर देना है और ये इंस्ट्रक्शन आप पढ़ लेना। मैं डायरेक्ट आप लोगों को क्वेश्चन आंसर बता रहा हूँ। सारे क्वेश्चनों को आप एक ही बार में याद कर लेंगे। क्यों? क्योंकि ये सभी क्वेश्चन बहुत ही बेस्ट साबित होंगे आप सभी प्यारे विद्यार्थियों के लिए। तो MP बोर्ड वाले स्टूडेंट्स के साथ में आप अधिक से अधिक इसको शेयर करेंगे। पहला प्रश्न है आपका, सही विकल्प का चयन कीजिए। दोस्तों, उपभोक्ता व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, तो जो उपभोक्ता का व्यवहार है उसका अध्ययन सूक्ष्म अर्थशास्त्र में किया जाता है। और सूक्ष्म अर्थशास्त्र को क्या बोला जाता है? तो सूक्ष्म अर्थशास्त्र जो है इसको व्यष्टि अर्थशास्त्र भी बोला जाता है। ठीक है, और यहाँ पर व्यष्टि में उपभोक्ता का व्यवहार है उसका अध्ययन किया जाता है। इसके बाद में आपका जो अगला जो क्वेश्चन रहेगा वो ये है, कॉफ़ी के मूल्य में वृद्धि से चाय की मांग। देखो, जब कॉफ़ी का मूल्य बढ़ता है, कॉफ़ी का मूल्य जब बढ़ता है तो चाय की मांग में क्या हो जाएगा? तो दोस्तों चाय की मांग भी बढ़ जाएगी, चाय की मांग भी बढ़ जाएगी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अल्पकाल में, अल्पकाल का मतलब होता है कम समय। थोड़ा इन चीज़ों को आप ध्यान रखना, अर्थशास्त्र की भाषा को समझना बिल्कुल भी आसान नहीं है, इसीलिए हम आपको बेस्ट और आसान तरीके से वीडियो बनाकर उपलब्ध कराते हैं ताकि आपको समझ भी आ जाए और आप परीक्षा में अच्छा प्रदर्शन करें। देखिए, अल्पकाल में उत्पादन प्रक्रिया में निम्नलिखित में से कौन से साधन होते हैं? तो आपको चार ऑप्शन दिए हैं, स्थिर साधन, परिवर्तनशील साधन, आ तथा बा दोनों, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट उत्तर है वो आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा, स्थिर साधन भी है और परिवर्तनशील साधन भी है, मतलब कि आ तथा बा दोनों। अल्पकाल में जब उत्पादन की प्रक्रिया होती है तो उसमें स्थिर साधन भी पाए जाते हैं और परिवर्तनशील साधन भी पाए जाते हैं। इसके बाद देखिएगा, फर्म, कोई फर्म संतुलन में होता है जब, तो दोस्तों इसमें आप लोगों का करेक्ट उत्तर जो है वो एम आर बराबर एम सी। ठीक है, ये आप लोगों को कंप्लीट उत्तर में लिखना है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट।
नेक्स्ट देखिए, सामान्य कीमत स्तर का अध्ययन विषय सामग्री है। तो सामान्य कीमत अध्ययन का मतलब इसमें स्तर का अध्ययन जो है मुख्य रूप से समष्टि अर्थशास्त्र की विषय सामग्री है। ठीक, तो इसमें क्या होता है, सामान्य कीमत स्तर की जानकारी प्राप्त की जाती है, अध्ययन किया जाता है। तो समष्टि अर्थशास्त्र इसमें आपको लिखना है, इंग्लिश में इसको मैक्रो Economics बोला जाता है। ठीक, अगला देखिए, एक देश की भौगोलिक सीमा में एक वर्ष में, मतलब एक देश है उसकी भौगोलिक सीमा में एक साल में उत्पादित वस्तुएं, मतलब जो भी वस्तुएं उत्पादन हो रही है उन वस्तुओं का और सेवाओं का, और सेवाओं का योग कहलाता है। तो क्या कहलाता है? आपके ऑप्शन यहाँ पर चार दिए गए हैं, इन चारों ऑप्शन में से आपको एक करेक्ट ऑप्शन के तौर पर बताना है और वो ये रहेगा। दोस्तों, सकल घरेलू उत्पाद, सकल घरेलू उत्पाद ऑप्शन नंबर फर्स्ट में आप लोगों को दिया है। Option number first will be correct answer. Next देखिए, कीन्स का रोजगार सिद्धांत निम्नलिखित में किस पर निर्भर है? कीन्स का रोजगार सिद्धांत, प्यारे साथियों आप लोगों को प्रभावपूर्ण मांग बताना है। प्रभावपूर्ण जो मांग है उस पर निर्भर करता है हमारे कीन्स महोदय का जो रोजगार सिद्धांत है। ठीक, Option number first will be correct answer. अब मैं आप लोगों को रिक्त स्थान बता रहा हूँ, ये आ चुके हैं आपके रिक्त स्थान। सभी रिक्त स्थानों के आंसर आपकी स्क्रीन के सामने रहेंगे। आप कॉपी लेकर बैठिए, बिल्कुल नोट्स तैयार करिए। हमारे द्वारा जो भी पढ़ाया जाता है सभी मोस्ट इम्पोर्टेंट और बेस्ट होता है, परीक्षा में आता भी है। हमारा ऐप जिसने डाउनलोड कर रखा है उनको तो मतलब हम बिल्कुल धन्यवाद देते हैं, और जिसने डाउनलोड नहीं करा है उनको भी हम कहते हैं कि जल्दी से जल्दी जाइए गूगल प्ले स्टोर पर और Mains Education ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ पर आपका बहुत ही बेस्ट कंटेंट उपलब्ध करा दिया है हमने। ठीक, नोट्स भी है वहाँ पर, और आप कमेंट करके भी हमें जानकारी दे सकते हैं आपको काय की आवश्यकता वहाँ पर सबसे पहले है। वैसे हमने सारी चीज़ें आपके लिए वहाँ पर बता रखी है। उत्पादन संभावना वक्र बाएँ से ढाल लिए होता है। तो दोस्तों बाएँ से दाएँ, बाएँ से दाएँ ढाल लिए होता है। गिपिन वस्तुओं के लिए मांग की लोच, गिपिन वस्तुओं के लिए मांग की लोच धनात्मक होती है, तो यहाँ पर आपको धनात्मक उत्तर में लिखना रहेगा। ठीक है, मतलब सेकंड वाले में धनात्मक लिख देना। थर्ड वाला देखो, साधन की एक इकाई बढ़ाने पर कुल उत्पादन में होने वाली वृद्धि कहलाती है। जब साधन की एक इकाई बढ़ा देते हैं तो इसमें सीमांत उत्पादन कहलाती है। सीमांत उत्पादन, ये आपका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, पूर्ण प्रतियोगिता एक स्थिति होती है। तो दोस्तों पूर्ण प्रतियोगिता तो कभी उत्पन्न हो ही नहीं सकती। ठीक है, तो ये काल्पनिक स्थिति होती है, हम कल्पना कर सकते हैं। अगला देखिए, साख is equal to, तो यहाँ पर साख में वन सी आर आर, ठीक है, एक बटा सी आर आर करेक्ट होगा। के नियम जेबीसी ने दिए। अच्छा, जेबीसी ने किसके नियम दिए हैं? तो उन्होंने दिए हैं बाजार के नियम। तो खाली स्थान में आपको लिखना है बाजार, बाजार के नियम देने वाले जेबी से थे। ठीक, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा, सीमांत उपयोगिता। दोस्तों इसमें सही जोड़ी बनानी है आप लोगों को, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि ऐसी अपडेट हम आपको लाते रहेंगे, आपके लिए बताते रहेंगे, आपको सारी जानकारी देते रहेंगे। सीमांत उपयोगिता में आपको मिलाना रहेगा कुल उपयोगिता, सीमांत उपयोगिता के आगे एम यू आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मांग के नियम, तो जो मांग के नियम है ना, इसमें आपको मैं बता देता हूँ पांच होते हैं। ठीक, साम्य कीमत, साम्य कीमत में आप लोगों को मांग इज इक्वल टू पूर्ति, मांग बराबर पूर्ति करना है। वस्तु की मांग, अच्छा वस्तु की मांग किसके द्वारा की जाती है, जल्दी बताइए। तो वस्तु की मांग दोस्तों कमेंट करके आप बताएंगे, सभी जिस जिसको याद था वो भी कमेंट करके बताएंगे, जिसको नहीं याद था वो याद करके बता देंगे। उपभोक्ता के द्वारा वस्तु की मांग की जाती है। घाटे का बजट, घाटा, घाटा मतलब लॉस हो जाता है, तो घाटे का जो बजट है इसके आगे आपको पूंजी निर्माण बताना है। ठीक है, पूंजी निर्माण और अनुमानित आय एवं व्यय बराबर होते हैं, अनुमानित आय और व्यय बराबर होते हैं तो बजट जो है वो संतुलित बजट होता है। क्या होता है? संतुलित budget will be correct answer. अब हम देखेंगे question number four. Question number four ये आपकी स्क्रीन के सामने आ चुका है दोस्तों। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर फोर में फर्स्ट वाला क्वेश्चन। उस उपयोगिता का नाम बताइए जो पहले बढ़ती है, फिर स्थिर होती है और इसके बाद घटती है। तो उस उपयोगिता का नाम होता है कुल उपयोगिता। कुल उपयोगिता, ये आप लिख भी लेना, आप लोगों के लिए बहुत मेहनत की जा रही है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, उत्पादन फलन कितने प्रकार के होते हैं? तो उत्पादन फलन जो है दो प्रकार के होते हैं। घिसावट व्यय का एक अन्य नाम क्या है? तो घिसावट व्यय का अन्य नाम है हास माइनस मूल्य। ठीक, हास मूल्य याद रखना। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आय को जनसंख्या से भाग करने पर क्या प्राप्त होता है? तो इसमें प्रति व्यक्ति आय प्राप्त हो जाती है। प्रति व्यक्ति आय, अगर राष्ट्रीय आय को हम जनसंख्या से भाग दे देते हैं तो हमें प्रति व्यक्ति आय मिल जाती है। अगला क्वेश्चन देखो, रोजगार का परंपरावादी सिद्धांत, ये बहुत बार पूछा है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। रोजगार का परंपरावादी सिद्धांत किस प्रतियोगिता की मान्यता पर आधारित है? तो दोस्तों ये पूर्ण प्रतियोगिता की मान्यता पर आधारित है, पूर्ण प्रतियोगिता। और अभी थोड़ी देर पहले मैंने एक बात बताई थी कि पूर्ण प्रतियोगिता कैसी स्थिति होती है, काल्पनिक स्थिति होती है। नेक्स्ट देखिएगा, M P C is equal to M P S, ठीक है, या फिर एम पी सी बराबर एमपीएस का संबंध क्या है? तो दोस्तों इसमें संबंध में लिख देता हूँ आप लोगों के लिए, आप नोट कर लेना। एमपीसी तथा एमपीएस का संबंध, तो इसमें आप लोगों को ऐसे एक चिन्ह बनाकर लिख देना, MPC plus MPS is equal to one, मतलब कि वन आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक, इसके बाद में ये सत्य असत्य लिखिए वाले क्वेश्चन आ चुके हैं, इनको अब देखिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन इस प्रकार है, पैमाने के प्रतिफलों का संबंध दीर्घकाल से होता है, तो इसमें आप असत्य बताएंगे, ये आप लोगों का गलत है। व्यष्टि और समष्टि अर्थशास्त्र एक दूसरे के प्रतियोगी होते हैं, तो इसमें भी आप लोगों को असत्य बताना है। नेक्स्ट देखिए, वर्तमान समय में कोई भी अर्थव्यवस्था बंद अर्थव्यवस्था नहीं है, ये जरूर सही बात है, सभी अर्थव्यवस्था चलायमान अर्थव्यवस्था है। अगला देखिए, भविष्य में ब्याज दर में वृद्धि बचतों को कम कर देती है, तो ये गलत बात है, कोई ये नहीं है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अपूर्ण रोजगार अभावी न्यून मांग का परिमाण है, परिणाम है, तो दोस्तों इसमें आपका सत्य बताना है, सही बात है ये। वस्तुओं का निर्यात चालू खाते की देनदारी होती है, तो इसमें आपको असत्य बताना है। और नेक्स्ट देखिए, व्यापार संतुलन में सेवाओं का भुगतान शामिल होता है, तो ये भी गलत है, सेवाओं का भुगतान व्यापार संतुलन में शामिल नहीं होता है। तो ये आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं। अभी आपको ये जो क्वेश्चन स्क्रीन के सामने नज़र आ रहे हैं, इन क्वेश्चनों को बढ़िया तरीके से आप याद करेंगे और हमारा ऐप ज़रूर डाउनलोड कर लेना, क्योंकि हमारे एप्लीकेशन पर हमने नोट्स अवेलेबल करा दिए हैं और कुछ नोट्स अपलोड हो रहे हैं। तो ऐप को तो पहले डाउनलोड करिए, जितने आपके लिए कक्षा बारहवीं MP बोर्ड के लिए हमने कोर्स उस पर उपलब्ध कराए हैं उनको आप परचेस कर लीजिए। तब तक आपके लिए और भी जो नोट्स हैं वो जो तैयार हो रहे हैं दोस्तों, वो भी उसी कोर्स में मिल जाएंगे। उसके लिए अलग से आपको फ़ीस देने की कोई भी आवश्यकता नहीं रहेगी। जैसे अगर आपने आर्ट्स सब्जेक्ट का कोर्स चार सौ निन्यानवे वाला आपने परचेस किया है हमारे Mains Education ऐप से, तो दोस्तों वहाँ पर आप लोगों को उसमें जितने भी सब्जेक्ट हैं सभी सब्जेक्ट के नोट्स प्लस वीडियो सब मिल जाएंगे। ठीक है, तो ज़रूर आप परचेस करिएगा और ऐप को डाउनलोड कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।